जै गुर्देव जै पीन जै पारत मौनवासी भाईयो आज बात करने जा रहा हूँ राहुलारिया के बारे में जो की यूट्यूब पर बहुत ही गल्थ घटिया जानकरी हमारे मौनवासी भाईयों को देखे और उन्हें दिशाहीन करना जा जाए मौनवासी जो की आमानवता आसमा चिकता और आसमानता के कमौनों पर अधारित एक बुक है राहुलारिया उस पुस्तक का हवाला देकर कह रहा है कि यह पुस्तक दलिठिप के लिए है मैं इसे इसे की कही बातों का हवाला देकर यह साबित कर दुमा की यह कितना बड़ा जोटा दला और मतकार है यह कैसे हमारे मुण वासी भाहिनों को बटकाना चाहता है पहले आप इसका यह वीडियो देखें उसके बाद में बाकी बात करता हूँ कहा जाता है कि मनुस्तमर्थी में दलीतों के शुषितों के विरुद्ध शुद्रों के विरुद्धे बहुत सारी गलत बाते लिखी हुई है ब्रहमनों को कोई दंड नहीं देना दलीतों को इतना दंड देना है कि जिसकी कोई हद नहीं हो इतना शोशन कर देना इस परकार की बाद मनुस्तमर्थी को लेकर कहा जाता है इसको जलाया जाता है कनहिया कुपा ने पिछले जिरों में जनाया, उमर खालीद ने जलाया, और अदलीदों के नाम पर इस पर गाएं का जिन्यति करने वालों ने जलाया आज के बाद वो इस विशया पर कुछ भी बोलने के लायक नहीं बचेंगे यदि बोलेंगे तो उन्चे बड़ा जोटा उन्चे बड़ा मकार है उन्चे बड़ा देश द्रोही व्यक्ति इस संसार में कोई नहीं होगा इस पर स्टूप्से में सिद्ध कर दोगा सब के सामने दोस्तों मनुस्वर्ती से ही मैं आपके समक्स कुछ चीजे ले करके आता हूँ मनुस्वर्ती में इस विशय पर क्या कहा गया है जानलीजी आप मनुस्वर्ती अध्याए आठ है 337 चलोग और 338 चलोग दोनों सलोग एक साथ सुना रहा हूँ अश्टा पाध्यम तो शुद्र स्यास्ते योभावती किल्विशम अश्टा पाध्यम में तू शुद्र स्यास्ते योभावती किल्विशम अठा चोरी आधी अपराध करने पर यदि किसी शुद्र को आठ गुना दंड दिया जाएगा तो शोडशःवा्टो वश्यष्या शौडश ढठाथ 16 गुना इसको वैस्यः को 16 गुना दढ़ दिया जाएगा उसी अपराद के लिए आगै दोजोटरे इंचाता शत्र शत्रें कि्सी शत्रियको उसी अपराद के लिए 32 गुना दंढ़ दिया जाएगा फिरा तेहागे ब्रहामनस्य चातो शास्ति पोरवामवा पेशातमभवेत ब्रहमन को उसी अपराद के लिए चोशट गुना दंड मिलेगा अथवा द्वी गुणावा चातो शास्ति अथवा 128 गुना दंड मिलेगा 168 गुना कहां आठ गुना किसी चुद्र को और किसी ब्रहामन को 128 गुना तक दंड मिलेगा उसी अपराद के लिए क्यों तद्यवाप तद्यवाप गुना विध्धे साहा महरशी मनु कहते हैं क्योंकि एक ब्रहमन ने धर्म और धर्म के विशय में एक शुद्र एक वैश्य और प्षत्रिय से बहुत ज्यादा जानता हाँ जी आप समने ये वीडियो देखा है इसमें राहुलार्या ने कहा कि ये तो बताय ही नहीं कि शुद्र को कम ग्यान क्यों होता है या शुद्र को ग्यान होता ही नहीं इस घडिया किताब ने वो बैसिक राइट शुद्र को दिया ही नहीं पढ़ने लिखने का जो बैसिक राइट हर इनसान को होना चाहिए वो इस किताब ने शुद्र को दिया ह ही है ये क्यों नहीं बताया तम्हारी इस घटिया करता में तम्हारा घटिया बाप मनू क्या कहता है कि अगर कोई शूदर पढ़ना चाहे तो उसकी जबान काट दो और उसके कानों में पिगला हुआ सिक्का डाल दो और अगर कोई शूदर लिखना चाहे तो उसके हाथ काट ये सब भी तुम्हारे निजाइज बाप मनू ने इसी बुक में लिखा रहे हैं अब ये क्यों नहीं बताया ये भी बताना था ना भी बस उतनी बात बताई जितनी तुम्हारे काम की थी बाकी बाते किस ने बतानी थी तुम्हारे बाप ने मनू ने आके बतानी थी राहु लारया तेरे जैसे कमीने मनु की गंदी उलाद तुम्हारे दमाग में हमेशा उच नीच ही चलता है गंदगी से बरा हुआ तुम्हारा दमाग है मैं अपने सारे मूल नवासी भाईयों को बेंदी करता हूँ कि इस तरह के हराम खोरों से बचके रहो इन से दूर रहो मूल नवासी भाईयों मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ता हूँ जो जे राहु लारया तक पहुंच सके और इसे इसकी उकात पता चल सके इसके गंदे बामनु की उकात पता चल सके इसी के साथ सबी भाईयों को कुरांती का ली जै भीम जै भारत सब सोच विच पह गये मंथेते हाथ मारे मनवादी पह गये जद सवीडान लिखिया सब सोच विच पह गये मंथेते हाथ मारे मनवादी पह गये जद सवीडान लगू हो गया ऐसी कोटिनों तक बिठा गया मुझे रोटन को बिठा लिया हम समी दवा गया समी दाल भी बढ़ा गया पीम राओ जालमा निस कुझ ला गया बावसाब सारे आनिस कुझ ला गया